चंदननगर गाउं जगा पर बस कया वो पुराना मंदर आज भी नदी किनारे ही विराजमान है इस मंदर को गाउं वाले भूतिया मंदर भी कहती है एक दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी और बिजली भी चमक रही थी गाउं का भूवन काम से लोट रहा था उसके कुछी दूरी पर गाउं का नाई कनुवा कहीं से वापस लोट रहा था अचानक से बिजली चमकी और मंदर का घंटा बजने की आवाज आई ए भगवान आज क्या अनर्थ होगा पता नहीं सब सुख रखना तभी घंटे की आवाज और तेज होती गई और उसके सामने से कनुवा नाई उड़ता हुआ मंदिर की तरफ से गायव हो गया नहीं ऐसा नहीं हो सकता कनुवा चाचा थोड़ी देर में बारेश रुग गई और भुवन भागता हुआ कनुवा के घर जा पहुँचा चाची वो मंदिर वो मंदिर बताओ रे भुवन को क्या हुआ इतना घबराए हुए क्यों हो सब मंगल तो है न नहीं चाची कनुवा चाचा मंदिर के घंटे की आवाज में गाहिव हो गए नहीं ऐसा नहीं हो सकता कहतो कि ये जूट है मेरी आखों के सामने चाचा मंदिर की तरफ उड़ते हुए चले गए मुझे माफ कर दो चाची मैं कुछ नहीं कर सका दीरज धरो बहु अब इन गाहवादों को सब पता नहीं किन पापों का फल मिल रहा है पिताजी बहुत प्यास लगी है एक बोतल पानी लाया था वो दो पहर में ही खत्म हो गया था जा नदी किनारे जाकर पी ले क्या पिताजी डेड़ किलो मीटर पानी पीने के लिए जाँ क्योणा हम अपने खेत में ये कुवा खोद ले मेरे सपने में भी आता है कि हमारे खेत में एक कुवा है चल चुप-चाप अपना काम कर जब देखो उल्टा पुल्टा बात करता रहता है आलसी कहीं का देड़ किलो मीटर चलने के चलते इनको खेत में ही कुआ चाहिए अरे सपना में कुआ दिखता है कलालू भी निकलना है मा भी आएगी दो बोतल पानी भर लेना मा देखो ना बोतल से पानी खेत में गिर गया प्यास लगी है क्योंना हम अपने खेत में कुवाँ खो दें सच मुच मेरे सपने में दिखता है कि अपने खेत में एक कुवाँ है अब तो शाम हो ही गई है घर चाकर पानी पी लेना बेटा मा मैं थोड़ा चेतन के पास जाऊंगा तुम लोग घर चले जाना मैं उससे मिलकर रात में घर लोटूँगा रतन और सुनीता घर चले जाते हैं बंकु अपने दोस्त चेतन से मिलने जाता है रात में घर पर बेटी सुमती पिताजी को थोड़ा खाना देया रात के नौ बच गए है नहीं तो वो सो जाएंगे पता नहीं ये बंकु कहां रहे गया लाओ मा मैं दे देती हूं रतन के पास जाकर पिताजी ये लीजी आपका खाना ठीक है बेटा लाओ बंकु अभी घर लोटा या नहीं अभी तक नहीं पापा बंकु भई अभी तक नहीं आये है तबी पुराने मंदर के घंटे के बजने की आवाज आती है आज वर्षों बाद पुराने मंदर का घंटा बजा था बहुत दिनों बाद, आज फिर पुराने मंदिर के घंटे बज रहे हैं, जरूर कुछ अनर्थ होने वाला है, ये बंकु ना जाने कहां रह गया तबी सुनीता दोड़ती हुई आती है अजी सुनते हो बाहर पुराने मंदर के घंटे बच रहे हैं अभी तक बंकू भी घर नहीं लोटा कसब हो गया चाने क्या होने वाला है अरे भग्यवान आज आएगा घंटे की आवाज सुनी होगी तो वह अपने दोस्ते घरी रुख गया होगा फिलाल काश आप जो कह रहे हो वैसा ही हो अरे पिताजी आप दोनों घंटे की आवाज सुनकर इतना डरे हुए क्यों हो आखिर बात क्या है उस घंटे में उसी समय दर्वासे पर कोई दस्तक देता है लो आगया मेरा बेटा बंकू अगवान का लाख लाख शुकर है सुमती जब भई आया है खोल दे दर्वासा सुमती जाकर दर्वासा खोलती है अरे पंडित जी प्रणाम हाँ बेटा मुखिया जी के हाँ पूजा करवा कर लोट रहा था तभी पुराने मंदिर का घंटा बजने लगा को मैं यहाँ आ गया अरे पंडित जी प्रणाम आईए आईए अंदर आईए बड़े दिनों बाद पुराने मंदिर का घंटा बजाए पता नहीं किस बदनसीब की किसमत खराब है वैसे तुम्हारे परिवार में तो सब सुरक्षित है ना मुह क्यों लटका हुआ है तुम्हारा प्रणाम पंडित जी देखे न बंकु दोस्त के यहां गया था अभी तक लोटा नहीं है पुराने मंदिर से घंटे की आवास आ रही है चिंता लगी हुई है दीरज रखो बहू कुछ नहीं होगा बंकु को भगवान भला करेंगे जहां होगा सुरक्षित होगा लेकिन उस पुराने मंदिर के घंटे की आवास से सब इतना डरे हुई क्यों है मुझे कोई बताता क्यों नहीं ये तो कोई नहीं जानता बच्ची कि वो मंदिर का घंटा अपने आप बच्चता कैसे है लेकिन जब भी बच्चता है गाव से कोई न कोई लापता जरूर हो जाता है इसलिए मंदिर का घंटा बच्चते ही सभी अपने अपने घर में घुश जाते हैं तो इस घंटे को कोई खोल कर हटा क्यों नहीं देता जिसने भी घंटा को हटाने की कोशिश की उसी शड उसे लकवा यानी पैरालिसिस मार दिया ओ लेकिन ऐसा होता क्यों है हमारे पूर्वज बताते हैं कि सदियों पहले उस मंदिर के पुजारी की हत्या चोरों ने कर दी थी और कीमती आबुशडों और मुर्तियों को लेकर भाग गये पर किसी गावाले ने पंडित ची की मदद नहीं की पंडित ने जोर जोर से घंटा बजाया लेकिन शर्दी के बारा बजे ठंडी रात होने के कारण कोई भी गावाले मदद के लिए नहीं गया कहा जाता है कि उस पुजारी की आत्मा आज भी मंदिर में ही मौजूद है जब जब पुजारी की आत्मा कुहकती है मंदिर का घंटा बजने लगता है और गाव का कोई न कोई व्यक्ति गायब हो जाता है उदर घंटा बजने के पहले बंकु अपने दोस्त चेतन के घर पड़ था चेतन रात काफी हो गई है अब मैं चलता हूँ पिताजी खाना खाते समय मुझे खोचते हैं जरसल मैं और पिताजी रात का खाना साथ में खाते हैं ठेक है यार तुमारे साथ भी बता नहीं चला की टाइम कैसे गुजर गया इतनी रात हो गई तभी मंदर का घंटा बचने लगता है अरे बंकु थोड़ी देर रुख जा यार पुराने मंदर का घंटा बचने लगा जरूर कुछ होने वाला है नहीं यार पहले ही काफी लेट हो चुका है पिता जी मेरे एक बिना खाय सो जाएंगे और वैसे भी मैं इस अंधर विश्वास को नहीं मानता ठीक है चलता हूं दस मिनट में घर पहुँच जाओंगा चेतम के बार-बार मना करने के बावजूद बंकू वहां से अपने घर की ओर चल देता है जैसे जैसे वह चलता जाता उसके कानों में पुराने मंदर के घंटे की आवाज तेज होती जाती घंटे की आवाज अब उसके कानों में इतनी तेज हो गई कि वो दोनों हाथों से कानों को ढख लेता है फिर भी घंटे की आवाज उसके कानों में नश्तर की तरह चुब रही थी इस दोरान कब उसका पैर मंदिर की ओर चल पड़ा उसे पता भी नहीं चला एक आएक वो देखता है कि वो मंदर के पास खड़ा है और घंटा लगातार बजे जा रहा है वो कुछ समझ पाता इससे पहले ही घंटा चुंबक की तरह से खेंच लेता है और घंटे के अंदर बंकू ऐसे समाज जाता है जैसे घंटा कोई ब्लाक होल हो इसके साथ ही घंटे की आवाज आने बंद हो जाती है इधर रतन के घर चलो घंटे की आवाज तो बंद हुई भगवान करे कहीं कोई हादसा ना हुआ हो ठीक है रतन अब मैं चलता हूँ बंकू भी तुम्हारा 10-15 मिनट में आही जाएगा ठीक है पंडित जी प्रणाम सुनो जी टॉर्च लेकर चेतन के यहां चाकर देखाओ घंटे की आवाज तो बंद हुए आदध घंटा हो गया बंकू अभी तक घर नहीं लोटा तुम ठीक कह रही हो सुनिता मैं अभी जाकर चेतन के घर बंकू को देख कर आता हूँ सुमती जरा टाट्स तो लाना रतन पूरा रास्ता टाट्स से बंकू को खोजते हुए चेतन के घर पहुँचा वो दर्वासा खट-खटाता है अरे अंकल आप बंकू तो यहां से आदर गंटा पहले ही चला गया जब घंटा बच रहा था अभी तक घर नहीं पहुचा क्या नहीं बेटा अभी तक तो बंकू घर नहीं पहुचा लेकिन जब पुरानी मंदिर का घंटा बच रहा था तब उसे जाने क्यों दिये बहुत ढूंडते हैं लेकिन बंकु कहीं नहीं मिलता रतन के घर पर हाहा कार मच जाता है जैसे तैसी रात गुजरती है सुबह होते ही रतन के घर पर लोगों की भीड़ उमर पड़ती है रतन भाई मुझे अभी अभी पता चला कि घंटे की आवाज जो रात में हुई थी उसके बात से तुम्हारा बंकु गायब है मुझे इस बात का बहुत अफसोस है लेकिन इसमें हम लोग कर भी क्या सकते हैं सरपंच सहब बंकु मेरा इकलावता बेटा था वह पूजा पाठ अंदविश्वास को नहीं मानता था कितनी बार उसे समझाया लेकिन वह नहीं माना आज उसी का फल हम लोग भोग रहे हैं नियती के आगे हम सब लोग बेबस हैं मैं जानता हूँ कि तुम्हारे उपर क्या बीत रहा है हम लोग तो सिर्फ सांत्वाना ही दे सकते हैं हाँ बेटा तो चला गया अब तो सिर्फ सांत्वाना ही हमारे हिस्से बचा है अभी कल ही वह कह रहा था कि पिता जी एक कुवा खेत में खुदवा दीजिए मेरे सपने में आता है कि अपने खेत में एक कुवा है दो-तीन दिन बाद गाउं में एक दुष्ट पंडित बाबा चूरंदास आते हैं उसे पता चलता है कि रतन के घर से उसका एक लोता बेटा बंकु गायब हो गया है इसी बात का वो फायदा उठाने की सोचता है और रतन के घर पर पहुँचता है अलखन रंजन कोई घर पर है बच्चा बच्चा तो नहीं रहा लीजे महराज ये एक किलो चावल सुईकार कीजिए नहीं माता मैं भिक्षा मांगने नहीं आया मुझे मालूम है कि तुम्हारा बच्चा पिछले दिनों गायब हो गया है कोई बात नहीं हम उसे वापिस लाएंगे महराज की जैहूँ कोई भी उपाय करे महराज कैसे भी मेरा बच्चा मुझे से मिलवा दे नहारायर नहारायर तुम्हारा बच्चा तुम्हें जरूर मिलेगा माता बस थोड़ा सा दान पुर्ण करना होगा घर में जितना भी सोना है उसका त्याग करना होगा महराज सोने जैसे बेटे के सामने ये नकली सोना किस काम का मैं अभी आपको घर में रखा सारा सोना जेवर लाकर देती हूँ सुनीता घर में रखा सारा सोने का गहना लाकर बाबा चूरन दास को दे देती है ये लो बाबा, मेरे यहाँ चितने भी सोने के कहने थे, वो सब मैं ले आई, रुको, ये कान में मेरी बाली भी ले लो, मुझे मेरे बेटे से मिलवा दो बाबा अरख निरंजन, अब चलो, हमें पुरानी मंदर चलना होगा, वही तुम्हारा बेटा तुमसे मिलेगा बाबा चूरन दास, सुनीता के परिवार को पुराने मंदर की ओर ले चल पड़ते हैं, जल्दी ये बात पूरे गाउ में फैल जाती है, बाबा चूरन दास बंकू को वापस लाएंगे, जिनके बच्चे या परिवार का कोई सदस्य अभी तक गायब हुए थे, सब अपने अ पाचा को वापिस ला दो, ये लोग हैने, मेरे पिता जी को वापिस ले आओ, ये लोग हैने, जल्दी बाबा के पास सोने के आभूशनों का अंबार लग जाता है, आप लोग सांती बनाई रखें, सभी को उसके परिजन मिल जाएंगे, अभी हम एक हवन करेंगे, चूरंदास मास्क पहन कर हवन में कुछ भस्म फेकता है, जिससे पूरे मंदर परिसर में धुआ फैल जाता है, और धुए में सारे लोग बेहोश हो जाते हैं, चूरंदास फोरन सारे जेवर समेट कर एक बोरे में भर कर भागने लगता है, कभी मंदर में तंगे घंटे से एक आएक किरने निकलती हैं और चूरन दास वहीं पर अपाहे जो जाता है। थोड़ी तेर बाद सभी को होश आता है। मुझे बचा लो, कोई मुझे बचाओ, मैं पूरी तरह अपाहे जो चुका हूँ। मैंने तुम लोगों के साथ धोखा किया है। ओधर सुनीता ने रात में कहा था कि उसके बेटे की आखरी इच्छा खेत में कुवाँ खुद वाने की थी। इसलिए रतन बंकु को याद कर खेत में कुवाँ खोद रहा होता है। तब युसे जमीन के अंदर से कुछ मूर्तियां और आभूशन मिलते हैं। वो इसकी खबर सरपंच और पंडित ग्यानचंद को देता है। जरूर यह मूर्तिया वही पुराने मंदिर की है, जो सैकलो साल पहले गायब हुए थे। शायद चोरो नहीं से यहाँ पर छुपा रखा था। अगर ऐसी बात है तो पंडित जी इन मूर्तियों को गंगा जल से धोकर फिर से वही स्थापित किया जाए। पंडित ज्यान चंद उन मूर्तियों को फिर से पुराने मंदर में प्रतिस्थापित करवा देता है। तभी जोर से घंटे बचने लगते हैं। सभी लोगों में हाहाकार मच जाता है। क्योंकि सभी आज घर के बाहर मंदर के पास खड़े थे। तभी अचानक सुमती चिलाती है। अरे मा दीखो, घंटी में से बंकु भया निकल कर आ रही है। अरे ओ गिर्धारी मेरे भाई, बरसो पहले तुम बिछड गय थे। जै हो देवी मा, तेरी लीला अपरम पार है। अरे रामधान भी, सभी लोग निकल रहे हैं। आप आ गए, मुझे यकीन था आप आओगे। घंटी में से गायब हुए लोगों को निकलता हुआ सब देख रहे थे। किसी का बेटा, किसी की बेहन, किसी के चाचा, किसी के दादा, सब लोग अपने परिजनों से मिलकर बहुत खुश थे। अरे मैं ठीक हो गया, जै हो बाबा, जै भगवान, तेरी महिमा तु ही जाने। चूरन दास, भगवान ने तुझे नया जन्म दिया है, इसी लिए इस जन्म में तुम अच्छे कर्म करो, तुम इस मंदिर का देख भाल करो, यही भगवान का आदेश है। मैं जीवन भार इसी चोखट पर पड़ा रहूंगा, मुझे मोक्ष यहीं मिलेगा। शायद आज इस मंदिर के पुजारी की आत्मा को शान्ती मिला होगा, मंदिर में भगवान फिर से स्थापित हो चुके हैं। इस खटना को आज कई साल बीद गए, लेकिन फिर कभी मंदिर का घंटा नहीं बजा। अजया रहूंगा, मुझे मिलेगा रहूंगा, मुझे मुझे रहूंगा, मुझे पुछे लेकिन बजारी चुके हैं।